बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मज़ेदार सी chickenbiryani की recipe. ये देखें गाइस, माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त और कितनी मज़ेदार सी बनी है biryani. चलें तो रेसिपी की तरफ चलते हैं, मज़ेदार सी biryani बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत आसान तरीका मैं आपको सिखाऊंगी biryani बनाने का। माशाल्लाह से लुक देखें कितनी ज़बरदस्त बनी है। देखें गाइस, तीन पाव मैंने chicken ली है, अच्छे से मैंने इसको धो लिया है। इसको हम सबसे पहले मैरिनेट करेंगे। कुछ चीज़ें मैंने निकाल के रखी हैं, उससे वो हम डाल के इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। देखें, आधी प्याली मैंने दही ली है, एक नींबू का रस लिया है मैंने, एक चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट लिया है, नमक लिया है आधा चम्मच, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्चें ली हैं मैंने, आधा चम्मच ही हल्दी ली है, पिसी हुई लाल मिर्चें ली हैं एक चम्मच, आधा चम्मच ली है मैंने कुटी हुई लाल मिर्चें और पिसा हुआ गरम मसाला लिया है आधा चम्मच। ये सब चीज़ें डाल के हम इसको मैरिनेट करने रख देंगे तकरीबन डेढ़ से दो घंटे के लिए। टाइम ज़्यादा हो तो आप तीन से चार घंटे के लिए भी रख सकते हैं। ये देखिए, नींबू का रस मैंने ऐड कर दिया इसमें, अदरक लहसुन का पेस्ट भी, सारे मसाले भी हम इसमें ऐड कर देंगे, दही भी हम साथ में मिला देंगे इसके। ये देखें, अच्छे तरीके से मैं इसको मिक्स कर लूँगी। बहुत आसान रेसिपी biryani की, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरह से आपको बहुत मज़े की लगेगी biryani. आप इस रेसिपी से ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। ये देखें, अच्छे तरीके से मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। देखें, मिक्स कर दिया है मैंने इसको। अब इसको रख दूँगी मैं तकरीबन डेढ़ से दो घंटे के लिए। बाकी का हम सामान तैयार कर लेते हैं। ये देखें गाइस, तीन अदद मैंने आलू लिए हैं, टमाटर लिए हैं चार अदद, इनको स्लाइसेस में कट कर लिया है। प्याज़ दो अदद लिए मैंने बड़े साइज़ की, वो काट लिए हैं मैंने। तीन अदद आलू लिए हैं, वो मैंने इस तरह से कट कर लिए हैं। सिंपल पानी डला हुआ है इसमें तकरीबन डेढ़ गिलास। थोड़ा सा मैंने जर्दे का रंग और थोड़ा सा नमक इसमें ऐड करा है। इसको हम बॉयल कर लेंगे आलूओं को। तो मैं बॉयल करने के लिए रख देती हूँ गाइस। इसका हम जब तक मसाला तैयार कर लेते हैं biryani का, जब तक हमारे आलू बॉयल हो रहे हैं। हाफ कप मैंने ऑयल लिया है, इसको अच्छे से हम कर लेंगे गरम। अच्छे से गर्म हो जाए तो मैं इसमें थोड़ा सा प्याज ऐड करूँगी। देखें, प्याज ऐड कर दिए मैंने। प्याज को हम ब्राउन करेंगे, बहुत डार्क ब्राउन नहीं करना है, बहुत हल्का सा कलर लाना है हमें। बहुत आसान रेसिपी गाइस, ज़रूर ट्राई करिएगा। ईद आ रही है, ईद पे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा ये biryani, बहुत मज़े की बनेगी। आपके जो मेहमान आएंगे वो भी खुश हो जाएंगे खाकर। biryani बहुत ज़बरदस्त, बहुत जायकेदार बनती है ये और बहुत आसान सिंपल सी रेसिपी है ये।
लो फ्लेम पे मैं इसको ब्राउन करूँगी प्याज को। आलू भी हमारे डन हो चुके हैं। बस हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। देखें, प्याज ब्राउन होनी शुरू हो गई है हमारी, लाइट सा कलर आ गया है इस पर। दो मिनट में इसको और फ्राई करूँगी। देखें, हल्का सा और इसमें कलर चेंज हो जाए, फिर बाकी चीज़ें हम इसमें ऐड कर देंगे। ये कलर आना शुरू हो गया इसमें। बहुत लाइट सा कलर लाना है, हमें डार्क ब्राउन नहीं करना है, वरना biryani का कलर ख़राब हो जाता है। ये देखें, हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है इसमें। अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच मैंने इसमें ऐड कर दिया, एक चम्मच हमने मैरिनेशन में डाला था, एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छी से खुशबू आने लगे अदरक लहसुन की, फिर बाकी चीज़ें भी हम इसमें ऐड करते जाएंगे। मेरी रेसिपी पसंद आए तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अच्छी से खुशबू आने लगी है अदरक लहसुन में से। अब मैं इसमें टमाटर ऐड करूँगी जो हमने काट के रखे हुए हैं। अच्छे से हम करेंगे भुनाई और थोड़ा सा मैंने एक चुटकी नमक डाला है इस टमाटरों के ऊपर ताकि जल्दी से टमाटर हमारे गल जाएं। इसको मैं ढक के पकाऊंगी तकरीबन दो से तीन मिनट। टमाटर हमारे नरम हो जाए फिर हम इसकी भुनाई करेंगे। थोड़ा सा ढक के पकाने से ये फ़ायदा होता है कि टमाटर जल्दी से नरम हो जाते हैं और भुनने में आसान रहते हैं। इसको हम ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। देखें गाइस, ढक दिया है मैंने। ये देखें गाइस, टमाटरों ने पानी छोड़ दिया है और टमाटर हमारे नरम हो चुके हैं। अब अच्छे से हम इसको कर लेंगे मिक्स। इस तरह से मैं तोड़ती जाऊंगी, इसको भूनती जाऊंगी मसाले को। थोड़ा सी देर भुनेंगे, फिर हम इसमें जो chicken हमने मैरिनेट करके रखी हुई है वो भी ऐड कर देंगे साथ में ही। chicken के साथ फिर हम इसकी भुनाई करेंगे। ये देखें chicken हमारी मैरिनेट हो चुकी है। अब मैं इसको सारी उसमें ऐड कर दूंगी टमाटरों में। उसमें हम करेंगे भुनाई अच्छे से। ये देखें मैंने ऐड कर दी है। थोड़ा फ्लेम जब मैंने हाई कर लिया है ताकि जल्दी से इसकी भुनाई हो जाए, जो पानी है इसका, जिस पर पानी है एक्स्ट्रा वो ड्राई हो जाए।
कितनी आसान रेसिपी है, बहुत आसान, बहुत ज़बरदस्त बनती है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। देखें जो टमाटर ज़्यादा बड़े बड़े हैं वो मैं इनको तोड़ती जा रही हूँ। थोड़ी सी देर मैं इसको ढक दूँगी ताकि chicken हमारी गल जाए तकरीबन छः से सात मिनट। छः से सात मिनट के बाद मिलते हैं गाइस। ये देखें, तीन पाव मैंने चावल लिए थे, सेला राइस है, इनको मैंने भिगो दिया था दो घंटे पहले। कुछ मसाले लिए मैंने, ज़ीरा लिया है आधा चम्मच, दो तेज़पात के पत्ते, नमक डेढ़ चम्मच, थोड़ा सा मैंने ये लौंगे लिए हैं, काली मिर्चें और दालचीनी का टुकड़ा, दो अदद बादियान के फूल। ये चीज़ें हम डाल के हम इसको बॉयल करेंगे अच्छे से। ये देखिए, तीन से चार गिलास मैंने पानी ले लिया क्योंकि हमें चावलों को बॉयल करना है तो मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा लिया है। इसको हम बॉयल होने रख देंगे, जब पानी हमारा बॉयल हो जाएगा इतनी देर हम मसाला भून लेते हैं। ये देखें, तेल सेपरेट होना शुरू हो गया है, मस chicken भी हमारी गल चुकी है बिल्कुल। तो थोड़ी देर में इसको मसाले को भून लूँगी, जब तक हमारा पानी बॉयल हो रहा है फिर हम चावल बॉयल करेंगे। माशाल्लाह से आप इसका कलर देखें कितना ज़बरदस्त आया है, उतनी ही ज़बरदस्त इसमें से खुशबू आ रही है। घर के मसाले की बहुत मज़े की बनती है biryani, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। देखें अच्छी तरीके से मैंने इसको भून लिया है। पानी हमारा तकरीबन ड्राई हो चुका है, वो थोड़ा सा पानी रह गया है। इसमें मैं आलू भी ऐड कर दूँगी जो हमने बॉयल करके रखे हुए हैं। ये देखें गाइस, इसका पानी मैंने फेंक दिया था और आलू इसमें डाल दिए हैं। थोड़ा सा पुदीना और हरी मिर्चें ऐड कर दिए मैंने इसमें। हरी मिर्चें आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने साबुत ही ऐड करी हैं। तो अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया इसको। बस मैं अब चूल्हा बंद कर दूंगी। माशाल्लाह से ज़बरदस्त सा रेडी हो गया है हमारा मसाला। एक मिनट के लिए चाहें तो आप दम पे लगा सकते हैं इसको। एक मिनट के बाद ये देखें हमारा पानी बॉयल होना शुरू हो गया। मैं इसमें चावल भी ऐड कर दूंगी। मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। फिर हम लगाएंगे, तह लगाएंगे इसकी। देखें माशाल्लाह से मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा। अच्छी से खुशबू भी आ गई है हरी मिर्चों की। चले हम चावल बॉयल कर लेते हैं। देखें चावल मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। तकरीबन दस मिनट लगेंगे, हमारे चावल बॉयल हो जाएंगे। जो चावल आप यूज़ कर रहे हैं आप उस हिसाब से पानी ऐड करिएगा। ये देखें ये हमें दम पे लगाना है। एक टमाटर मैंने चॉप कर लिया है, पुदीना है थोड़ा सा, और ये दही में मैंने थोड़ा सा जर्दे का रंग मिलाया है। ये हम तह में लगाएंगे, इससे बहुत अच्छा सा कलर आता है।
चावल हमारे बॉयल हो चुके हैं तकरीबन, चेक कर लेते हैं हम इनको। बॉयल हो गए हमारे चावल। मैं इसका पानी ड्रेन कर देती हूँ। दस से बारह मिनट लगे हमारे चावल बॉयल होने में। ये देखें गाइस, पानी मैंने सारा ड्रेन कर दिया है इसका। मैं तह लगा लूँगी। थोड़े से चावल मैंने ऐड कर दिए पतीले में। थोड़ा सा पुदीना डालूँगी मैं इसमें, टमाटर जो हमने काट के रखे हुए हैं, थोड़ा सा सालन, और मैंने जो दही में कलर मिलाया हुआ था वो मैंने ऐड कर दिया है। दूसरी तह भी लगा दी है मैंने इस तरह। अब मैं लगा दूँगी दम पे इसको। तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए दम पे लगाएंगे हम biryani. माशाल्लाह आप इसकी लुक देखें कितनी ज़बरदस्त लग रही है, उतनी ही ज़बरदस्त इसकी खुशबू आ रही है। ये देखें गाइस, पंद्रह मिनट हो चुके हैं। मैं आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। इतनी ज़बरदस्त, इतनी जूसी biryani हमारी तैयार हुई है माशाल्लाह से। देखें आप लुक इसकी, देखने में जितनी अच्छी लग रही है खाने में इतनी ही मज़े की थी। देखें माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त बनी है और कितनी मसालेदार biryani हमारी तैयार हुई है। ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।